चैनल टेबर वीडियो संतुस में आपका स्वागत है आज में जो अपडेट देने के लिए पटना बक्सा फोर लेन में हम अभी बीहिया के पास अपडेट देने के लिए आये हैं जिसमें आप देखेंगे कितना काम हुआ है आप मेरे इस वीडियो को बीच में कहीं स्कीप न करें और चैनल को सेर और सब्सक्राइब करना ना बूले ताकि मेरे अगले अनुल वीडियो का आपको नुट्प्रिक्शन आपको मिल सके हैं चलिए आज का वीडियो सुरू करते हैं आज हम आपको बिहिया में जो मार्केट के बाहर से निकल रहा है फोर लेन उसका अपडे दाहिनेस तरब मार्केट के बाहर से निकल रहा है और यह जिससे हम जा रहे हैं यह मार्केट होते हुए जाएगा तो हम आज अपडेट इसका दे रहे हैं यह टोटल पतना से बकसर के बीच में बन रहा है यह नेशनल हाइवे 84 है पिछले वाले वीडियो में हम गजडाज अपडेट दिया था आज हम बहिया में जो बन रहा है बाहर से उसका अपडेट दे रहे हैं यह जो इसका आप देख रहे हैं यह प्लांट लगा हुआ है और यह जो सामने आप देख रहे हैं यह छोटी सी नदी है जो कि यहां से निकलती है नीचे से तो उसके लिए यहां पूल बनाया जा रहा है में पहले सत्कूल जो कि अभी न्या बन रहा है जो पोड़न पूल है और यह जो आप देख रहे हैं यह आरा के तरफ जायेगी यह फोड़ने के बीहिएं के बाहर से निकल रहे है यह वही पूल है जो आप देख रहे हैं जो यह पुराने वाले पूल के बगल में बन रहा है और इसके नीचे से नदी गुजरती है यह जो देख रहे हैं आप फूल का काम चल रहा है जो देख रहे हैं आप सामने देखाई दे रहा है यह पूल का हम करीब पहुँच चुके हैं जो आप देख रहे हैं यह सणक इस तरफ बक्सर चली जाती है और यह इस तरफ आरा के तरफ चली जाएगी यह पुराना वाला पूल है और यह जो बन रहा है यह नए वाला पूल है अभी इसमें काम बाकी है पूल में और यह नीचे से छोटी सी नदी जो बरसाती नदी है बरसात के दिनों में उफान पराती है वह लिकलती है चलिए हम इस तरफ चलते हैं, आरा के तरफ और यह जो आप देख रहे हैं यह बीहियां के बाहर से निकल रहे है, जो कि मेंन मार्केट से बाहर होते हुए यह निकल रहे है यह सणक दुनों तरफ ढलाई हो चुका है आप देख रहे होंगे और बीच में डिवाइडर में मिट्टी भराई का काम चल रहा है यहाँ पर अभी कंक्रीट बिचाया जा रहा है अभी यहाँ पर ढलाई करना बाकी है और यह जो आप देख रहे हैं सामने यहाँ अंडर पास बन रहा है क्योंकि इसके भगल से भी एक सणक निकलेगी जो कि इसके नीचे से होके जाती है इसी लिए यहाँ अंडर पास बनाया जा रहा है यह जो आप देख रहे हैं यह अंडर पास बनाने का काम यहाँ चल रहा है चलिए हम आगे चलते हैं अभी मिट्टी इस पर डाला गया है मिट्टी भार कर रोलर से इसको समतल किया जा रहा है पिर इस पर ढलाई किया जाएगा यहाँ आप जो देख रहे हैं यहाँ धलाई हो चुका है वह सामने आप देख रहे हैं उस तरह जो पुराना वाला रोड है यह वाला नय वाला पन रहा है जो कि बीजिया के बाहर से निकल रहा है यह सीधे आके जाके जूट जाएगा उसी रूट में अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये ता आप मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना बूलें क्योंकि मैं अमेशा ऐसा ही वीडियो लाता रहता हूं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना बूलें क्योंकि बेल आइकन प्रेस करने से मेरी वीडियो कब आएगी उसका आपको पता चल जाएगा जिससे आप मेरे हर वीडियो आप देख सकेंगे और इसके साथ ही मुझे इंस्टागाम आड़ी पर फॉलो करना ना भूलें जिसका लिक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो आप उस पर जाके मुझे जो रूट फॉलो करें अब हम आ चुके हैं ओ रोड जहां इसका पुराना वाला रोड और इसका जॉइंट होता है यह जो सामने देख रहे हैं ओ रोड यहां आके मिल जाता है ओ जो रोड सामने जो आप देखें ओ मार्केट के तरफ चला जात है और यह रोड जो इस तरफ आके मिल जाता है आज के वीडियो में इतना ही और अन्तक देखने के लिए आप सभी की धना बाद आसा ही वीडियो देखने के लिए आप मेरी चैनल को सेर करें और सब्सक्राइब करें और बेल एकम प्रेस करना ना भूले तब तक क्या लिए अगले वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए बाई और टेक यार